हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका सातवीं कक्षा गणित के इस वीडियो लेक्चर में। आज से हम पार्ट चार समीकरण स्टार्ट करेंगे और प्रश्नावली चार दशमलव एक के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं प्रश्नों में जाऊं, समीकरण क्या होता है इसके बारे में हम जल्दी जल्दी में कुछ समझ लेते हैं। इससे पहले कि मैं क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करूं, क्यों ना समीकरण के बारे में कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हम जान ले कि समीकरण एक्चुअल में कहते किसको हैं, उसके हल ज्ञात करने का मतलब क्या होता है। तो चलिए एक मोटा मोटा कॉन्सेप्ट समीकरण के बारे में हम जल्दी से समझ लेते हैं, ठीक है। तो देखिए, संख्या के बारे में आपकी क्या समझ है, इसको आप फिर से रिकॉल कीजिए। संख्या दो प्रकार की होती है। क्या होती है? संख्या दो प्रकार की होती है। एक वह संख्या जिनके मान क्या हो, निश्चित हो, जिनके मान क्या हो, निश्चित हो, उनको हम क्या बोलते हैं, अचर संख्या कहते हैं। क्या बोलते हैं? अचर संख्या। अचर संख्या में क्या क्या आते हैं, जैसे कि एक, दो, तीन, चार, या फिर आप जो है कि करनी वाला संख्या ले सकते हो, ठीक है, या फिर आप परिमेय संख्या ले सकते हो, दो बटा तीन है, चार बटा दो है, इस तरीके जो संख्या है, या फिर दशमलव वाली संख्या है दो दशमलव पाँच। ये सभी संख्याएं क्या होती है, एक निश्चित मान वाली होती है। क्या होती है, इनके मान जो होते हैं वो निश्चित होते हैं, ठीक है। इनके जो मान होते हैं वो क्या होते हैं, निश्चित होते हैं। तो ऐसी संख्याओं को क्या बोलते हैं, अचर संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अचर संख्या, मतलब जिनके मान जो है कि चलते नहीं हैं, निश्चित होते हैं, उसको क्या बोला जाता है, अचर संख्या बोला जाता है। वहीं पर एक दूसरी प्रकार की संख्या होती है जिसको हम काल्पनिक संख्या बोल सकते हैं, या फिर ऐसी संख्या जिनके मान क्या हो, निश्चित ना हो, ऐसी संख्या जिसके मान निश्चित ना हो, ठीक है, ऐसी संख्या जिनके मान निश्चित ना हो बल्कि समय के साथ चेंज हो जाए, ठीक है। जैसे कि मान लो हम बच्चों का उपस्थिति को देखें, ठीक है, बच्चों की उपस्थिति, बच्चों की उपस्थिति, बच्चों की उपस्थिति यदि हम सोमवार को देखें, हो सकता है कि उस दिन तीस हो, मंगलवार को कोई बच्चा है एब्सेंट मार दे तो हो सकता है कि 29 हो। बुधवार को कोई दो बच्चा एब्सेंट मार दे, ठीक है, तो उस दिन 27 हो जाए, ठीक है। कहने का मतलब है ये जो बच्चों की उपस्थिति है वो अलग-अलग दिन अलग-अलग है। इसी तरीके से जो तापमान होता है, सुबह का तापमान कम होता है, दोपहर में तापमान ज़्यादा होता है, शाम को तापमान कम हो जाता है, रात को तापमान और कम हो जाता है, ठीक है। तो कुछ चीज़ें ऐसी है जिसके मान जो है कि बदलते रहते हैं और कुछ चीज़ें हैं जो बदलते नहीं हैं। कौन-कौन सी चीज़ें नहीं बदलती? जैसे कि सप्ताह में, सप्ताह में दिनों की संख्या, दिनों की संख्या, देखो सप्ताह में दिनों की संख्या कितनी होती है? सात होती है, चाहे आप कोई सा भी सप्ताह ले लो, ठीक है। यदि आप जनवरी माह में दिनों की संख्या बोलो तो वो हमेशा निश्चित रहेगा, लेकिन फरवरी माह में दिनों की संख्या तीन साल ऐसे होंगे जिसमें 28 रहेगा, लेकिन चौथे साल में क्या हो जाएगा? 29 हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे मान जो चेंज नहीं होते, जैसे कि इन संख्याओं के जो वैल्यू है वो क्या होते हैं? निश्चित होते हैं। ऐसे वाली संख्याओं को अचर संख्या कहते हैं। ऐसे संख्याओं को क्या बोलते हैं? अचर संख्या बोलते हैं। अंग्रेजी में इसको क्या बोला जाता है? कांस्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब जिसका मान क्या हो? निश्चित हो, उसको क्या बोलते हैं? कांस्टेंट बोलते हैं। और इनके मान को देखो, इनके मान क्या हो रहे हैं? बदल रहे हैं। जैसे कि सोमवार को तीस है, मंगलवार को ट्वेंटी नाइन है, बुधवार को क्या है? ट्वेंटी सेवन है। अब यदि मैं बच्चों की उपस्थिति जो मैंने शब्दों में लिखा है उसको मैं एक सांकेतिक नाम दे दूं एक्स, ठीक है, क्या नाम दे दिया? एक्स नाम दे दिया। इसी तरीके से हम वाई नाम भी दे सकते हैं, जेड नाम भी दे सकते हैं, ए बी सी, अंग्रेजी अक्षर मतलब अंग्रेजी अल्फाबेट के कोई भी अक्षर से नाम दे सकते हैं, ठीक है, या फिर हिंदी अल्फाबेट में जो अक्षर है उनसे नाम दे सकते हैं। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, संख्या को नाम दे रहे हैं, ठीक है, संख्या को क्या कर रहे हैं, नाम दे रहे हैं। तो ये जो एक्स वाई जेड है, ए बी सी है, अ ब स है, ये भी क्या है, ये भी एक प्रकार की संख्या की तरह बिहेव करता है। किस तरह का व्यवहार करता है? संख्या की तरह व्यवहार करता है, संख्या की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। ये एक्चुअल में संख्या नहीं है, एक्स वाई जेड संख्या नहीं है, ए बी सी संख्या नहीं है, लेकिन हम एक्स वाई जेड के द्वारा संख्या को बता रहे हैं, इसलिए हम इसको संख्या कहेंगे। लेकिन कौन सी संख्या बोलेंगे? चर संख्या बोलेंगे। कौन सी संख्या बोलेंगे? चर संख्या, क्योंकि इनके मान निश्चित नहीं होते हैं, ठीक है। अब जो चर संख्या होते हैं उसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? वेरिएबल। क्या बोलते हैं? वेरिएबल। वेरिएबल का मतलब क्या होता है? जिनके मान बदलते रहते हैं, ठीक है।
अब यदि मैं कोई ऐसा संख्या ले लूं जिसमें चर संख्या और अचर संख्या के बीच में कोई संक्रिया हो रही हो, जैसे कि यहाँ पर दो है, ठीक है, दो धन एक्स ले लें, या फिर दो ऋण एक्स ले लें, या फिर दो गुना एक्स ले लें, या फिर दो बटे एक्स ले लें। यहाँ पर क्या हो रहा है, संक्रिया हो रहा है। यहाँ पर जोड़ने की संक्रिया हो रहा है, यहाँ घटाने की संक्रिया हो रहा है, यहाँ पर गुना संक्रिया हो रहा है, यहाँ पर भाग की संक्रिया हो रहा है। तो ये क्या कहलाते हैं, यहाँ पर क्या है आपका, देखो अचर संख्या भी है, ठीक है, ये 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 वाला, ये क्या है भाई, अचर संख्या है। और जो ये एक्स वाला जो पार्ट है ये क्या है आपके, चर संख्या है। तो ऐसी संख्या, ठीक है, ऐसी संख्या जहां पर आपके अचर संख्याएं और चर संख्याएं दोनों हो और उनके बीच में क्या हो, संक्रिया हो। क्या हो, संक्रिया। अब संक्रिया किसको कहते हैं भाई, इसको समझो। ये जो जोड़ना, घटाना, गुना, भाग, ये जो हम लोग करते हैं, जोड़ना, घटाना, गुना, भाग, देखो जोड़ना, घटाना, गुना, भाग, इनको क्या कहा जाता है, इनको संक्रियाएं कहते हैं। क्या बोलते हैं, संक्रियाएं। तो ऐसे पद जहां पर, ऐसे पद जहां पर अचर पद और चर पद के बीच में संक्रिया होती है, उसको क्या कहते हैं, उसको बीजी व्यंजक कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, उसको बीजी व्यंजक, ठीक है। तो यहाँ पर नया चीज आ गया आपको समझ में, है ना। बीजी व्यंजक क्या होते हैं, ऐसे पद जहां, ऐसे पद जहां चर एवं अचर संख्या के बीच, संख्या के मध्य, संख्या के मध्य संक्रिया हो। देखो इसको मैं ज्यादा एकदम लाइन से इसलिए लिख के नहीं बता रहा हूं क्योंकि ये समझने वाली चीज है, लिखने वाली चीज नहीं है। आपको सिंपली इसको समझना है और अपने शब्दों में लिख लेना है, ठीक है। बीजी व्यंजक क्या होता है, ऐसे पद जहां चर एवं अचर संख्या के मध्य संक्रिया हो, उसको क्या कहते हैं, बीजी व्यंजक कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, दो धन एक्स लिखा है, उसको हम एक्स धन दो भी लिख सकते हैं, ठीक है। दो ऋण एक्स लिखे हैं तो वैसा ही आपके पास एक्स ऋण दो ऐसा भी आ सकता है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही अज्ञात पद हो, यहाँ पर एक्स धन वाई भी आ सकता है, ठीक है। अब इसी तरीके से x ऋण दो वाई धन एक भी हो सकता है। तो ये सभी चीज क्या है, अभी बीजी व्यंजक है। मान लो हम दो बीजी व्यंजक को साथ में रखते हैं और बीच में बराबर का चिन्ह लगा देते हैं। मैं क्या बोल रहा हूं समझिए, दो बीजी व्यंजक को साथ में रखते हैं और बीच में बराबर का चिन्ह लगाते हैं, तब उसको क्या बोलते हैं, तब उसको समीकरण बोलते हैं। ठीक है, ध्यान से समझिए, यहाँ पर एक्स धन दो है और एक पद लिख लिया मैं चार एक्स लिख लिया, ठीक है, और बीच में मैं क्या कर दिया, ऐसा बराबर का चिन्ह लगा दिया। तो यहाँ पर देखो दो पक्ष है, एक पक्ष ये हो गया, एक पक्ष ये हो गया और बीच में बराबर का चिन्ह है। तो ऐसे स्थिति में इसको बोला जाता है समीकरण। क्या बोलते हैं, समीकरण। यहाँ पर कोई सा भी व्यंजक को ले सकते हैं, एक्स ऋण दो बराबर एक्स धन वाई ऐसे, तो ये भी एक समीकरण हो जाएगा। देखो दूसरे पक्ष में यदि जीरो भी है तो भी ये समीकरण होगा। देखो दो पक्ष हो, दूसरे पक्ष में यदि जीरो भी है, कोई संख्या नहीं है, जीरो है, तो भी वो समीकरण कहलाएगा। जैसे मान लो यहाँ पर एक्स ऋण टू वाई धन एक है, ठीक है, और दूसरे पक्ष में कोई सिंगल संख्या हो जैसे पांच है, तो भी ये क्या कहलाएगा, समीकरण कहलाएगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि बीजी व्यंजक हैं, उनमें दो पक्ष हैं, ठीक है, और बीच में बराबर का चिन्ह है। बीजी व्यंजक है, दो पक्ष हैं और बीच में बराबर का चिन्ह है। बीजी व्यंजक है, दो पक्ष है और बीच में बराबर का चिन्ह है, तो उसको हम समीकरण कहते हैं। बीजी व्यंजक है, दो पक्ष है, एक पक्ष ये हो गया, एक पक्ष ये हो गया, बीच में बराबर का चिन्ह है, तो इसको हम समीकरण कहते हैं। यहाँ पर भी देखो एक पक्ष ये हो गया, एक पक्ष ये हो गया, यहाँ पर भी ये एक पक्ष है, ये पक्ष है, ठीक है। लेकिन यदि एक ही पक्ष हो, बराबर का चिन्ह ना हो, तब हम उसको क्या कहते हैं, व्यंजक। जैसे यहाँ पर देखो एक ही पक्ष है, यहाँ पर दो पक्ष नहीं है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, व्यंजक बोलते हैं। अब हम बात करते हैं समीकरण का हल, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए समीकरण का हल का मतलब क्या होता है। मैं एक सिंपल सा यदि मैं संख्या ले लेता हूँ four x plus two equal to zero, ये एक समीकरण है। यहाँ पर जो अज्ञात संख्या है, जैसे यहाँ पर x है, x का मान ज्ञात करना ही समीकरण का हल कहलाता है। X का जो मान है यही क्या कहलाता है, इस समीकरण का हल कहलाता है। अब देखो यहाँ पर x का मान को ज्ञात करने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। दो चीजें करते हैं जनरली, एक होता है आपका पक्षांतर ठीक है, और दूसरा चीज होता है तिर्यक गुना, इसका यूज बहुत ज्यादा होता है। तो ये सब चीजें क्या हैं इसको अच्छे से समझिएगा, क्योंकि जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे यदि आपको इसकी समझ है पहले से तो वो बहुत ही आसानी से आपको समझ में आने लग जाएगी। तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको बता रहा हूँ, उसको ध्यान से समझना, ठीक है। यहाँ पर देखो, x धन दो बराबर चार, ठीक है। यदि मैं इस दो को दूसरे साइड में ले जाऊं, देखो दो और x के बीच में, दो और x के बीच में धन का चिन्ह है, ठीक है, तब हम क्या करते हैं, पक्षांतर करते हैं। x यहीं पर रहेगा, ये चार जो पहले से वो पहले से रहेगा, ये दो दूसरे साइड में आएगा और इस दो के सामने में जो चिन्ह है वो बदल जाता है। दो के सामने में जो चिन्ह है वो क्या होता है, बदल जाता है, धन का ऋण हो गया, ठीक है। वहीं यदि यहाँ पर यदि ऐसा ऋण दो रहता, ठीक है, और फिर इसको दूसरे साइड में ले जाते, तो ये जो चार है वो पहले से है, उसको कुछ नहीं करोगे, ये जो ऋण दो है दूसरे साइड में जाएगा तो ये धन दो हो जाता है। कहने का मतलब धन का ऋण होता है, ऋण का धन होता है। अब इसको थोड़ा, अब यहाँ पर थोड़ा सा और चीजों को स्पष्ट करते हैं, ठीक है। सपोज दो यहाँ पर है, बीच में धन है, यहाँ पर एक्स है, ठीक है, यहाँ पर चार है। इस दो को मैं दूसरे साइड में ले जाता हूँ। देखो दो और एक्स के बीच में धन का चिन्ह है, दो और एक्स के बीच में धन का चिन्ह है, समझ आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, पक्षांतर करके दूसरे साइड में ले जाएंगे, ठीक। तो एक्स यहीं पर रहेगा, दूसरे साइड में चार है और ये दो जो है कि दूसरे साइड में गया। तो दो के सामने में जो चिन्ह है, अब देखो यार, सामने का मतलब ये वाला नहीं है, सामने का मतलब यहाँ पर दो के सामने में कौन सा चिन्ह है। दो के सामने में कोई चिन्ह नहीं दिख रहा है। जब कोई चिन्ह नहीं दिख रहा है तो दो कैसा है, धनात्मक है। धनात्मक है तो दूसरे साइड में जाएगा तो ऋण हो जाएगा। यदि यहीं पर ये दो ऐसा रहता और फिर हम x को यहीं रहने देते और इस ऋण दो को, इस ऋण दो को दूसरे साइड में ले जाते तो ये वाला जो चिन्ह है वो बदल जाता और यहाँ पर धन हो जाता। ये समझ आया, ठीक है। यहाँ पर एक चीज और समझो कि ये दो है, ठीक है, यहाँ पर ऋण है, यहाँ पर x है, यहाँ पर चार है। और अभी यदि हम इस ऋण मतलब कि और अभी हम इस दो को दूसरे साइड में ले जाना चाहते हैं, तो देखो ऋण x है तो यहाँ पर ऋण x ही रहेगा, और ये जो दो है दूसरे साइड में जाएगा तो चार के बाद लिखेंगे दो कैसा है, धनात्मक है, क्यों, यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं है, मतलब ये कैसा है, धनात्मक है, और दूसरे साइड में जाएगा तो ये ऋण हो जाएगा। तो यहाँ पर एक चीज को समझो कि ये जो बीच में चिन्ह होता है उसका ज्यादा मतलब नहीं है, उससे ये डिसाइड होता है कि यहाँ पर पक्षांतर होगा कि तिर्यक गुना होगा बोल। ठीक है, यदि दो संख्या है, दो संख्या के बीच में जोड़ हो रहा है या घटाव हो रहा है, जोड़ हो रहा है या घटाव हो रहा है, तो ऐसे स्थिति में यदि एक संख्या को दूसरे साइड में ले जाना है तो आप पक्षांतर करके ले जाओगे। क्या करके ले जाओगे, पक्षांतर करके ले जाओगे। और जब पक्षांतर करके ले जाओगे तो जिस संख्या को ले जा रहे हो उसके सामने में जो चिन्ह है वो चिन्ह यहाँ पर बदल जाता है, ऋण का धन हो जाता है, ठीक है, धन का ऋण हो जाता है। तो ये चीज आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि पक्षांतर कब करते हैं। पक्षांतर आप तभी करोगे जब दो संख्याओं के बीच में या तो जोड़ना हो या घटाना हो। जोड़ या घटाना हो दो संख्याओं के बीच में, तब हम पक्षांतर करके एक संख्या को दूसरे साइड में ले जाते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। अब बात करते हैं तिर्यक गुना का। अब देखो यहाँ पर दो गुना एक्स है, दूसरे साइड में चार है। ठीक है, अब इस दो को मुझे दूसरे साइड में ले जाना है। यहाँ पर दोनों के बीच में क्या हो रहा है, गुना हो रहा है। दो को दूसरे साइड में ले जाना है तो x के साथ ये क्या कर रहा है, गुना कर रहा है, तो चार के साथ क्या करेगा, भाग करेगा। क्या करेगा, भाग। तो हम भाग को इस बटे के रूप में लिख लेते हैं। सपोज यहाँ पर x के साथ ये दो क्या कर रहा होता, भाग कर रहा होता, और दूसरे साइड में हम ले जाते, ठीक है, तो कैसे हो जाता, x यहीं पर रहेगा और ये जो भाग है वो चेंज हो जाता और इसके साथ क्या करता, वो गुना करता। बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। यदि कोई संख्या पहले साइड वाले के साथ गुना हो रहा है तो दूसरे साइड में जाएगा तो वो भाग करेगा, पहले साइड वाले के साथ यदि भाग कर रहा है तो दूसरे साइड में जाके वो गुना करेगा। ठीक है, सिंपल सा है। यहाँ पर एक और चीज देख लो, x है गुना दो है, चार बटा तीन है। ठीक है, दूसरे साइड में है वो कैसा है, परिमेय संख्या है। अब यदि हम दो को ले जाते हैं तो क्या हो जाए, ये x गुना दूसरे साइड में जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, भाग। तो भाग होगा तो कहाँ जाएगा, दूसरे साइड में पहले से भाग का चिन्ह है तो नीचे में जाके गुना होता है। ये जो दो है नीचे की संख्या के साथ जाके क्या हो जाता है, गुना होता है। ठीक है, तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है यार, गुना है दूसरे साइड में जाके भाग बनेगा, भाग है दूसरे साइड में जाके गुना बनेगा। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं तिर्यक गुना। तो ये दो चीजें हैं जो बहुत काम आने वाली हैं, इसको अच्छे से आप एक बार और रिवाइंड करके देखना और चीजों को अच्छे से समझना और साथ में नोट्स भी बना। अब चलो हम क्या करते हैं, प्रश्नावली के क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं।